यह 312 नमबर ठिक मलाई हुगे पहुत अमेजिंग होता है जानी मुस्टोर से छह है तोर डिफोर्स पता लग जाता है ओमाई गॉड रंग रंगीलो राजस्थान और राजस्थान का दिल है जैपूर और जैपूर के हर गली महले में आपको एक ऐसा स्वाद मिल जाएगा जो सालों से जैपूराइट्स को सब हो रहा है बिना बदले और आज मैं अपने एक वीडियो के थुरू आप तक एक ऐसा स्वाद पहुंचाने जा रही हूँ जो 1944 से जैपूराइट्स को लसी पिला रहे है और जो 1944 में इस लसी का स्वाद था वही स्वाद 2022 में भी है सो चलिए मेरे साथ और टेस्ट करते हैं जैपूर की फेमस लसी वाले की लसी हम लोग जा रहे हैं M.I.R.O.D. जहां हम टेस्ट करेंगे आइकानिक लसी वाला की लसी जिन्हें लसी किंग भी कहते हैं आपको पता है लसी वाला on M.I.R.O.D. is one of the oldest and signature thing of the pink city आप देख रहे हैं यहां पर तो ट्राफिक जैम है लसी पीने वालों की भीड जमा है मतलब मैं सोच रही थी कि मैं अपनी कार कहां पास करूँ यह देखिए मतलब पूरा रोड जैम हो रहा है ऐसा लग रहा है जैसे पूरा जैपूरी आज लसी वाला की लसी पीने आ गया ऐसा नहीं है कि आज के दिन ही इतना रश है यहां पर हर रोज इतना ही क्राउड आता है और यह जो आप देख रहे हैं शॉप नमबर 312 यह है ओरिजिनल लसी वाला की लसी वाली शॉप ठीक है और साथ में आपको देख रहे हैं वो भी लसी की ही शॉप है बट वो सारी कॉपी है ये जो 312 आप याद रखिए ये 312 नमबर जो है ये है ओरिजिनल लसी वाला ये इस बात है Mr. Karan उन से बात करते हैं So Karan जी प्लीज बताएगे आपर किती तरह की लसी मिलती है स्वुआल लसी मिलती है सॉर्ट लसी मिलती है विदाओ शुर मिलता सुपर प्लीज तरह करना मारेशन है कर फोड़ साइज नहीं में आप जे तरह करते हैं यहां पर मैं आपको बताओं सची में फुरसत ही नहीं थी एकदम से बस लसी बनती थी उनको ग्लासेज में डालते ते ऊपर शुर्ट नहीं होता है। से यह देखिए कितनी थिक मलाई उपर डाली जा रही है जिसका जो लसी का जो टेस्ट है इस मलाई से बहुत एन्हांस हो रहा था साथ के साथ लसी फ्रेश लसी बनाई जा रही थी फ्रेश दहीं आ रहा था वहां पर कुलड में लसी सर्व हो रही थी और आपको पता है जिस वह पंजाबी में कहते हैं ना इक लसी दा ग्लास ते बाकी सब बक्वास आप यहां पर लसी वाले की लसी कितने सालों से पी रहे हैं 20-25 साज तो क्या स्पेशल लगता है आपको यहां की लसी में जो और बाकी जो शॉप्स हैं जो लसी वाली वहां पर चैंजा़ जरतुकि में देख शौक सब सी मीरपता की लसी में में गजबता है जो सिंगार से खिलेगा सुक्राइग वर्हां है जरतस घरते हैं चैंजावरे की लसी पी रहे हो जिरतवलभां यहां ज्हबता व्या दुर्द यहां शिना हो dalla उद सिर्फित्यू बहॉ यह एक ग्लास है, यह जुवन थे, अधर दन देख, इनका पूर और प्रेश प्रेश प्रेशन है, और यू, I think my child, my son, also likes this. तानी मिस्तोर सच है, पताये मिस्माशा, बहर अच्छा होता है, I am actually from Jaipur only, so I know it's really popular and people from all over come here to bring this lassi, it's really wonderful. So, कितने टाइम से आप आरहे हैं यहां पे लसी पीने के लिए? मैं Jaipur बेज़डी हूँ, so I keep coming, कब जब भी हाना होता है. Okay, so क्या different है यहां की लसी का, जो बाकी शॉक्स में होते हैं लसी? It's just the flavor, कापी टाइम से है, तो इसकी रही ही गुज़डी बने रही है, आप बाकियों में भी टेस्स करने हैं, so it differs, पता लग जाता है कि यही डिफिन है. So, अब मैं आपको बताती हूँ कि लसी वाले की लसी का टेस्ट कैसा है, और सबसे पहले तो मैं आपको दिखाती हूँ, यह देखिए उपर इतनी मोटी लेयर है मलाई की, I guess यही यहां की speciality है, कि इतनी फ्रेश यहां पे दही जमाया जाता है, मलाई काफी थिक है, काफी टेस्टी लग रहा है, मैंने स्वीटलस ही लिया है, यहां पे salty भी है, sugar-free भी है, सच में, अगर 1944 से यहां पे लसी भिक रही है, और लोग घिचे चले आ रहे हैं, तो उसके पीछे कोई रीजन है, और वो रीजन यह है, कि यह तेस्ट बहुत ही amazing है, Oh my God, Heaven, Heaven, So guys, यह था मेरा आज का व्लॉग, मैंने आप तक स्वाद पहुंचाया, लसी वाले की लसी का जो famous, जो original लसी वाले की, उस लसी का स्वाद मैंने आप तक पहुंचाया, आपने वीडियो की तुरू, I hope आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा, कुछ नया, कुछ और इंट्रस्टिंग लेके आने वाली हो, मैं नेक्स्ट वीक आपके साथ शेयर करूँगी, जैप्र को तोड़ा और एक्स्प्लोड करूँगी, मैं तिल दुल दुल दू, STAY SAFE, AND KEEP ASKING YOUR LIFE, OKAY? NOW WHAT?